हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं kanha ji ke liye एक नई ड्रेस बना करके लाई हूँ। यह ड्रेस हमने तीन नम, तीन से चार नंबर के kanha ji ke liye बनाया है। इसको बनाने के लिए हमने चार कलर के ऊन का प्रयोग किया है। तो ये अभी ये जो ड्रेस हम बनाने जा रहे हैं इसको दो नंबर के kanha ji ke liye बनाएंगे। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस ड्रेस की choli बनाएंगे। इसको बनाने के लिए हमने ग्यारह नंबर की क्रोशिया लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये choli हमने बना लिया है दो नंबर के kanha ji ke liye। अगर ये choli बनाना आपको सीखना है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने ये धागे को ज्वाइन कर लिया था। अब इस धागे को स्लिप स्टिच के द्वारा हम यहाँ पे ले आए हैं साइड में। तो अब यहाँ से हम बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इस ड्रेस का घेरा बनाएंगे, ये वाला हिस्सा। तो इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले तीन चैन लेंगे, एक, दो, तीन। तीन चैन ले लिया हमने। अब इस वाले चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर अगले वाले चैन में भी हम एक बार सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट वाले चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो। फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट में भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो बार हम एक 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 डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार एक ही चैन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए बना के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम लास्ट में आ गए हैं। इसको हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। अब फिर हम तीन चैन लेंगे, एक, दो, तीन, तीन चैन हमने ले लिया है। अब इसको हम यहाँ पर इस चैन में क्रोशिया हुक डालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन बार हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया है। अब नेक्स्ट वाले चैन में हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, फिर से हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन बार हमने डबल क्रोशिया हर एक चैन में बना लिया है। अब नेक्स्ट वाले चैन में यहाँ पर दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, फिर से तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। नेक्स्ट वाले में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया, सेकंड राउंड। इसको हमने यहाँ पर ज्वाइन कर दिया है। अब फिर हम थर्ड राउंड बनाएंगे तो फिर से तीन चैन लेंगे, तीन। अब इसको हम यहाँ पर क्रोशिया हुक डालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, एक, दो, तीन, चार। चार बार हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और पांचवी चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पे चार बार हम सिंगल सिंगल बनाएंगे, पांचवी बार हम एक ही चैन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से हम पांच बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार बार हमारा डबल क्रोशिया हो गया है। अब यहाँ पर हम दो बार एक ही चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। हेलो फ्रेंड, देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा थर्ड राउंड कंप्लीट हो गया है। अब फोर्थ राउंड में हम तीन चैन लेंगे। अब यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया हो गया। अब नेक्स्ट चैन में हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक और सॉरी डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाया है और छठी चैन में हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाया है एक ही चैन में। तो इस तरह से हम पांच बार सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट करेंगे। अगर हमारे ये घेरे में थोड़ा सा झोल आता है तो परेशान मत होना, क्योंकि जब हमारा फूल बनेगा तो ये घेरा अपने आप सेट हो जाएगा। तो चलिए हम ये राउंड कंप्लीट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हमारे पास एक, दो, तीन, चार राउंड हो गया है। अब हम पांचवीं और लास्ट राउंड कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन चैन लिया है। अब फिर से हम इस वाले चैन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक हमारा ये वाला हो गया, एक ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः, छः बार हम डबल क्रोशिया बनाएंगे सिंगल सिंगल, और सातवीं चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर से हम छः बार सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे और सातवीं बार डबल क्रोशिया बनाएंगे एक चैन में। इस तरह से हम राउंड कंप्लीट करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर हमने इसको ज्वाइंट कर लिया है। अब हमारे पास ये फाइव राउंड हमने बनाया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच राउंड बनाने के बाद हमारे पास सिक्सटी थ्री डबल क्रोशिया हैं। तो एक फूल बनाने के लिए ये इस तरह का एक फूल बनाने के लिए सात डबल क्रोशिया चाहिए। सात डबल क्रोशिया होगा तो हमारा एक फूल बनेगा। तो इस तरह से हमारा ये सिक्सटी थ्री डबल क्रोशिया है। तो इसमें हमें तो इस घेरे में नौ फूल बन जाएंगे। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हम दूसरा कलर ज्वाइन करेंगे। इस तरह से हम दूसरा कलर लगा लेंगे। एक, दो, तीन चैन बनाएंगे और ये क्रोशिया हुक हम यहाँ पर नेक्स्ट चैन में डालेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर दो चैन लेंगे और इस वाले चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर दो चैन लेंगे और नेक्स्ट चैन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हम दो चैन लेंगे और इसको यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे। एक, दो, तीन, ये तीसरे चैन में हम इसको ज्वाइंट कर देंगे। स्लीप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे और ये धागा हम यहीं पर कट कर देंगे इस तरह से। अब यहाँ पे हम दूसरा कलर लगाएंगे। जहाँ से हमने धागा कट किया था वहीं पर हम इसको ज्वाइंट करेंगे।
इस धागे को हम अंदर ले लेंगे। अब हम तीन चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन चैन बना करके यहाँ पर हम इस वाले लूप में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, फिर दो चैन लेंगे, एक, दो। दो चैन लेने के बाद इस वाले लूप में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, फिर दो चैन लेंगे, नेक्स्ट वाले लूप में भी दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस राउंड को कंप्लीट करके फिर आगे बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये येलो कलर वाली राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें एक, दो चैन लेकर के यहाँ पर हमें स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देना है। इस तरह से हमने जॉइंट कर लिया है। अब यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे। तो ये हमारा जो क्रीम कलर का कल धागा है, इसे अब हम ऊपर ले आएंगे इस तरह से, और ये वाला धागा जो है हम नीचे से कट कर देंगे। इस धागे को हम खींच देंगे। अब यहाँ से हम एक चैन ले लेंगे। ये वाला जो लूप है यहाँ पर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात डबल क्रोशिया हो गया है। अब ये जो हमने डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाया था, इसके बीच में हम एक हाफ क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। उसके बाद हम इस वाले लूप में सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात डबल क्रोशिया हो गया। अब इस वा-, ये वाले जो डबल क्रोशिया हमने बनाया है इसके बीच में हम हाफ क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम सारा राउंड कंप्लीट करके यहाँ पे आ जाएंगे। तो चलिए ये राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसको हम यहाँ पे जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पर जॉइन कर देंगे स्लिप स्टिच से इस तरह से, और ये धागा हम कट कर देंगे। अब यहीं से हम ग्रीन कलर लगाएंगे। यहाँ पर ये धागा हम जॉइंट करेंगे। एक हाफ क्रोशिया बना लेंगे। इस धागे को इस साइड में हम दबा लेंगे, एक चैन लेंगे और ये जो सात हमने डबल क्रोशिया बनाया है उसके इस चैन में यहाँ पर हाफ क्रोशिया बनाएंगे। ये किनारी बनाने के लिए हमने थर्टीन नंबर का क्रोशिया लिया है और ढीले हाथ से ये किनारी बनाएंगे। एक हमारा बन गया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात हाफ क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ से यहाँ पे क्रोशिया हुक हमें डालना है और यहाँ पे हाफ क्रोशिया बनाना है। फिर से हम यहाँ से शुरू करेंगे और हाफ क्रोशिया बनाएंगे। हर चैन में हम एक एक बार हाफ क्रोशिया बना करके ये किनारी बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने, हमें सात पत्ती इस तरह से बनानी है। एक हमारा बन गया है, दूसरा बन रहा है, तो इस तरह से सात पत्तियां हमको बनानी है। तो चलिए सात पत्ती बना करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये सात पत्तियां हमारी बन गई हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात पत्ती बनाने के बाद अब हम एक, दो, दो पत्ती छोड़ के इस साइड से यहाँ पर ये बीच वाले हिस्से में, में यहाँ से हम क्रोशिया हुक डालेंगे और यहाँ पे इसको इस तरह से निकाल लेंगे। ये तो ये हमारा ये इस तरह से फ्लावर बन जाएगा। आगे अब हमें फिर से हाफ क्रोशिया बनानी है इस तरह से। तो इस बार हम ढाई पत्ती बनाएंगे, एक, दो और आधा इसमें से। तो ढाई पत्ती बनाने के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये ढाई पत्ती हमारा बन गया है। एक, दो, तीन। यहाँ पर हमारी सात क्रोशिया, सात डबल क्रोशिया है, तो उसके ऊपर हमने एक, दो, तीन, चार, चार हाफ क्रोशिया बना लिया, तो ये हमारा ढाई पत्ती तैयार हो गया है। अब इसको हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे। तो जो ये फूल हमने बनाया है उसकी ये वाली पत्ती, इस वाली पत्ती में हम ज्वाइंट करेंगे।
तो ये जो बीच में हमने यहाँ पे हाफ क्रोशिया बनाया है, यहाँ पर हम इसको क्रोशिया हुक डालेंगे और इस धागे को इसके अंदर से निकाल लेंगे और एक हाफ क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर हम अगले चैन में हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन हाफ क्रोशिया बन गया है। अब यहाँ पर हम चौथे में यहाँ पे डालेंगे इस तरह से। फिर हम नेक्स्ट चैन में हाफ क्रोशिया बनाएंगे। इस बार हम चार पत्ती बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार पत्ती बनाएंगे और आधा ये, तो इस तरह से हम साढ़े चार पत्ती बनाएंगे। तो चलिए बना करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये चार पत्ती, एक, दो, तीन, चार पत्ती और ये आधा इसमें का, तो साढ़े चार पत्ती हमारा ये बन गया है। अब इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। ये जो हमारा पत्ती छोटी सी, ये छोटा सा फूल जो बना है, यहाँ पर हम जोड़ेंगे। इसको काउंट करेंगे हम, एक, दो, तीन, चार। ये जो बीच का हिस्सा है यहाँ पे इस तरह से इधर से काउंट करेंगे, यहाँ पर हमें बीच वाले हिस्से में इस तरह से जोड़, जोड़, ज्वाइन करना है। उसके बाद एक हाफ क्रोशिया बनाएंगे और आगे फिर हम नेक्स्ट चैन में हाफ क्रोशिया बनाएंगे। तो पहले हमने यहाँ पे साढ़े चार पत्ती बनाया था, अब इस बार हम ढाई पत्ती बनाएंगे, दो और आधा, ढाई पत्ती बनाएंगे और फिर उसके बाद हम ज्वाइन करेंगे। चलिए ढाई पत्ती बना करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये ढाई पत्ती हमने बना लिया है, एक, दो और ये तीसरी पत्ती में आधा हमने बनाया है। एक, दो, तीन, चार हाफ क्रोशिया हमने बनाया है, तो ये हमारी आधी पत्ती बन गई है। अब इसको हम, ये जो फूल बना हुआ है इसमें हम ज्वाइन करेंगे। तो ये जो पहली पत्ती है इसको छोड़ करके यहाँ पर इस चैन में हम क्रोशिया हुक डाल करके और ये इस धागे को इस तरह से निकाल लेंगे। तो ये हमारा फ्लावर तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पे हम एक हाफ क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम हाफ क्रोशिया आगे नेक्स्ट वाली चैन में बनाएंगे। तो इस बार हमें चार पत्ती बनानी है, आधा ये और बाकी के चार और बना लेंगे, एक दो तीन चार। तो एक बार हम पहली बार हम जब बनाएंगे तो सात पत्ती में ये किनारी बनाएंगे, बाकी हर बार हम एक बार ढाई पत्ती में बनाएंगे और एक बार साढ़े चार पत्ती हमारे पास रहेगी। तो इस तरह से हमारा ये फ्लावर बनेगा। तो चलिए इसको हम कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपने वर्क के एंड में आ गए हैं। अब यहाँ पर हम हमारे पास साढ़े चार पत्तियाँ हैं, ये तीन हमने बना लिया है। अब चौथी पत्ती बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात। सात पत्ती बनाने के बाद इसको हम यहाँ पर जॉइंट कर देंगे। ये सात पत्ती हमारी हो गई है। अब इसको हम यहाँ पे जॉइंट करेंगे। इधर से जो हमने ये आधा छोड़ा हुआ है यहाँ पे क्रोशिया पीछे से डालेंगे और इसको यहाँ पे निकाल लेंगे इस तरह से। तो ये हमारा यहाँ पे फ्लावर बन जाएगा। अब उसके बाद हमें क्या करना है, एक हाफ क्रोशिया बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमें इसको ज्वाइंट करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम स्लिप स्टिच से इधर आएंगे। तो हम एक बार, दो बार, तीन, चार, पाँच, छः, एक, सात। अब हम यहाँ पे आ गए हैं। अब इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो एक, दो, तीन, इधर से हमने तीन छोड़ करके यहाँ पर हमें ज्वाइंट करना है फोर्थ चैन में, इस तरह से। इस तरह से हम ज्वाइंट कर लेंगे तो ये हमारा फ्लावर बन जाएगा। अब इसको यहाँ पर हम एक हाफ क्रोशिया बना करके ये धागा कट कर देंगे। इस धागे को हम पीछे साइड में रख लेंगे। ये धागा भी जो हमारे पास है इसको भी हम पीछे कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे 2 नंबर के kanha ji ke liye ये ड्रेस बनकर के तैयार हो गई है। ये 3 नंबर के kanha ji ke liye यहाँ पे हमने 11 फूल बनाए हैं और ये 2 नंबर के kanha ji ke liye 9 फूल बने हैं यहाँ पे। तो एक फूल बनाने के लिए हमें 7 डबल क्रोशिया की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी तरह से आप किसी भी नंबर के kanha ji का ड्रेस बना सकते हैं। बस आपको इतना ध्यान देना है कि एक फूल के लिए हमें 7 डबल क्रोशिया चाहिए, तो उसी हिसाब से हमारा यहाँ घेरा पे डबल क्रोशिया होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ड्रेस बन करके तैयार हो गया है। आपको ये ड्रेस कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइएगा। इस ड्रेस को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और हमारे चैनल को।